नमस्कार दोस्तों, SKILL INDIA ITI चैनल में आपका स्वागत है। आज का हमारा यह वीडियो लेथ मशीन एसेसरीज के ऊपर है। आज का हमारा सेकंड वीडियो है। यदि आपने फर्स्ट वीडियो नहीं दिखा होगा तो वीडियो देख लीजिए। हमारा क्वेश्चन है आज का, मृत केंद्र के शंकु आकार भाग का झुकाव कोण कितना होता है? मृत केंद्र के शंकुआकार भाग का झुकाव कोण कितना होता है? चार ऑप्शन दिए दोस्तों आपके पास स्क्रीन पे, और इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी साठ डिग्री। बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे आपको पूछा गया है सहायक उपकरण का नाम क्या है। जो सहायक उपकरण दिख रहा है आपको, इसका आपको नाम बताना है। चार ऑप्शन दिए हैं आपके पास स्क्रीन पे, इसमें से आपको एक करेक्ट आंसर को चूज़ करना है। तो दोस्तों इस सहायक उपकरण का जो नाम होता है इसको हम बोलते हैं ड्राइविंग प्लेट। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ड्राइविंग प्लेट। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारे पास तेरह नंबर का। क्वेश्चन में हमें पूछा गया है भाग एक्स का नाम क्या है। जो यहाँ पे एक एसेसरीज दिख रही है उसमें भाग जो एक्स दिख रहा है तो उसका आपको नाम बताना है। तो इस भाग का जो नाम होगा दोस्तों इसको हम बोलते हैं सुरक्षा ड्राइविंग प्लेट। यह जो दिख रही है आपको एक्स भाग से अंकित है, इसको हम बोलते हैं सुरक्षा ड्राइविंग प्लेट। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। दोस्तों यदि आपने चक प्लेट, फेस प्लेट और डॉग प्लेट के बारे में नहीं पढ़ा होगा तो आप उसको अच्छे से पढ़ लीजिए, जिससे आपको इस क्वेश्चन के आंसर को ढूंढने में बहुत आसानी होगी। अब बढ़ते हैं हमारे आज के अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपको पूछा गया है सहायक उपकरण एक्स का नाम क्या है। जो सहायक उपकरण एक्स है उसका आपको नाम बताना है। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, इसे हम बोलते हैं कैच प्लेट। तो जो एक से दर्शित भाग है दोस्तों उसे हम बोलते हैं कैच प्लेट। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी कैच प्लेट। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपको पूछा गया है सहायक उपकरण एक्स का नाम क्या है। यह भी एक प्रकार की प्लेट है, तो इसमें आपको नाम बताना है। यह अलग अलग प्रकार की प्लेट के बारे में हम पढ़ रहे हैं अभी। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए हैं और इसमें आपको बताना है कि यह जो आपको उपकरण दिख रहा है उसका नाम क्या है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फेस प्लेट, जिसे हम बोलते हैं दोस्तों फेस प्लेट। और इसके द्वारा हम टूल को जॉब को क्या करते हैं, जॉब को पकड़ने के लिए हम सभी प्रकार के प्लेट का यूज़ करते हैं। बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपको पूछा गया है भाग एक्स का नाम क्या है। भाग जो एक्स के द्वारा जो भाग दर्शाया गया है इसमें आपको दिख रहा है उसमें बहुत सारी एसेसरीज लगी है टेलीस्टॉक के ऊपर, और इसमें एक एक्स के द्वारा जो भाग दर्शाया गया है उसका आपको नाम बताना है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए काउंटर वजन। ये जैसे हम इसको हम बोलते हैं काउंटर वजन या काउंटर वेट। बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपको पूछा गया है एक्स द्वारा चिन्हित भाग का नाम क्या है। यहाँ पे आपको एक जॉब दिख रहा है जिसको दोनों सेंटर के बीच में लगाया गया है और इसमें आपको एक्स के द्वारा दर्शाए गए भाग का नाम बताना है।
दोस्तों यह जो भाग है इसको हम बोलते हैं खराद वाहक, जिसको हम बोलते हैं लेथ कैरियर। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, एक्स के द्वारा जो दर्शित भाग है उसको हम बोलते हैं लेथ कैरियर या खराद वाहक। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपको पूछा गया है कौन सा भाग कंपाउंड स्लाइड की बजाय कंपाउंड रेस्ट में असेंबल होता है। कौन सा भाग कंपाउंड स्लाइड की बजाय कंपाउंड रेस्ट में असेंबल होता है। यहाँ पे भी आपके सामने स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें आपको राइट क्वेश्चन राइट आंसर का को क्लिक करना है। आ, इस क्वेश्चन का दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिविल आधार। जो सिविल आधार होता है वह कंपाउंड स्लाइड की बजाय कंपाउंड रेस्ट में असेंबल होता है। बढ़ते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपको पूछा गया है एक्स द्वारा केंद्र खराद का कौन सा विनिर्देश चिन्हित है। जो एक्स भाग के द्वारा लेथ मशीन का कौन सा भाग विनिर्देश है दर्शाया गया है, मार्क किया गया है, उसका आपको नाम बताना है। यहाँ पे भी आपके सामने चार ऑप्शन दिए स्क्रीन में, ऑप्शन को देखते हुए आपको रा-, राइट आंसर का चयन करना है। और इस क्वेश्चन का दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये स्विंग ओवर बेड। इसे क्या कहते हैं हम, ये जो भाग दर्शाया गया है इसको हम बोलते हैं स्विंग ओवर बेड। बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर। एक्स द्वारा केंद्र खराद का कौन सा विनिर्देश चिन्हित किया गया है। तो इसमें आपको एक्स द्वारा जो, अ, दोनों सेंटरों के बीच में एक्स का जो मान है उसको हम क्या बोलेंगे वो आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का आपका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केंद्र के बीच की लंबाई। आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए। Thanks for watching skill India ITI channel. जय हिंद।